हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो ये जो वीडियो है ये डिटेल ऑफ Compound Wall के बारे में, ये उनके लिए बहुत ही काम का है जो मान लीजिए नई शुरुआत कर रहा है कुछ काम का, तो उनको छोटा मोटा कुछ काम कर रहा है Compound Wall ये ये सब, तो उसके लिए उनको डिज़ाइन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो डिज़ाइन है आपके सामने, ये ब्लैक कॉटन सॉइल के बेस पे बनाई गई है, तो ठीक है। अगर ये येलो येलो सॉइल होगी तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, मोरम की होगी तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि उसकी एस बी सी ज़्यादा होती है। तो उसके हिसाब से तो ये एक ही ड्राइंग के बेस पे आप ब्लैक कॉटन सॉइल हो, येलो सॉइल हो या मुरम हो, कहीं पे भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये उसके ऊपर वीडियो है। तो शुरुआत करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो ये तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स को भी बोलिए, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं। तो देखिए ये आपके सामने कुछ दिख रहा है, तो मैं समझा देता हूँ पहले आपको। ये जो है ये Elevation, अगर आप सामने से देख रहे हो तो किस तरह से दिखेगा, ये सब जो दिख रहा है, और ये बॉटम ये Plan है उसका, ठीक है। और ये नीचे फाउंडेशन किस तरह से करना है उसके बारे में। तो चलिए पहले तो मैं आपको फाउंडेशन के बारे में बता देता हूँ, मतलब पहले Plan समझ लेते हैं, फिर फाउंडेशन किस तरह से करना है, ठीक है। तो ये देखिए ये Plan है आपके सामने, ये देखिए ये कुछ इस तरह से Plan है। तो ये जो कंपाउंड है इसकी ये जो थिकनेस है ये हमारी वो कितनी है, टू थर्टी एम एम, ठीक है, नौ इंच की, इंच में अगर बोले तो नाइन इंच की ये वॉल है और एम एम में टू थर्टी एम एम, ठीक है। तो इस तरह से ये वॉल है। तो इसके अंदर देखिए किस तरह से दिया है। आ, पहले यहाँ से तो कहीं से भी आप ये करेंगे तो उसके लिए पहले आपको तो ओगर जो डालने पड़ते हैं वो डालने पड़ेंगे, ठीक है। ये उसी का दिखा रहा है, ठीक है। जो कंक्रीट करेंगे ये कंक्रीट का सिंबल है, इस तरह से दिया हुआ है। फिर यहाँ से जो डिस्टेंस है वो कितना है, अगर मान लीजिए यही डिज़ाइन आप दे रहे हो तो इसके अंदर किस तरह से डिज़ाइन दी हुई है, तो ये जो गैप है थ्री हंड्रेड फिफ्टी एम एम तक है, ठीक है। ये नाइन इंचज़ की वॉल चल रही है। फिर उसके बाद आगे आते हो तो दो मीटर सत्तर यानी टू two hundred seventy M M तक पार्टीशन वॉल हो गई है, देखिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स मतलब इसमें क्या है, ग्राउंड लेवल से तो वो नहीं है, सीधा नीचे से नहीं है, वो कुछ हाइट पे दिया होगा वहीं से है। तो ये ये बात मैं आपको Elevation में दिखा दूंगा, ठीक है। तो ये हैचिंग जो दे रही है ये ब्रिक की है, तो ये जो हैचिंग भी है क्या शो करता है ये भी हमें पता होना चाहिए, ठीक है। ये जो कंक्रीट की हैचिंग है, ये जो है वो मेशनरी, ब्रिक मेशनरी का है, तो ठीक है, इस तरह से हमें ध्यान में रखना होगा। फिर उसके बाद में यहाँ पे हमने कैसा देखा थ्री फिफ्टी एम एम था, तो यहाँ से भी सेम वही रहेगा थ्री फिफ्टी एम एम। फिर जो हमारा ओगर, ठीक है, ओगर जो दे के रखा है वो कितना नाइन इंचज़ का है, ठीक है, two two thirty by two thirty का स्क्वायर में है। नीचे से तो सर्कल में आएगा, ऊपर आके फिर वो रेक्टेंगल कर, कर देंगे, उसको स्क्वायर में कर देंगे, ठीक है। इस तरह से ये जो हमने इतना पोर्शन डिजाइन कर दिया, फिर बाद में उसी तरह से आगे बढ़ते रहना है। तो अभी फाउंडेशन में जो हम ओगर करेंगे वो किस तरह से करेंगे तो वो देखते हैं। तो ये देखिए इस तरह से है ओगर का, तो हर तीन मीटर पे दे के रखा है, ठीक है, हर तीन मीटर पे हमें ओगर करना है। और ओगर भी किस तरह से करना है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, आ, किस तरह से आप ओगर करेंगे और वो किस तरह का ओगर कहलाएगा वो भी मैं आपको आ, पाइल करेंगे, मतलब ये ओगर करेंगे फिर उसके अंदर हम पाइल डालेंगे। ये जो है ये पाइल है, ठीक है, ये पाइल हमने करके रखा है। तो ये पाइल हम किस तरह से करेंगे और कौन सा टाइप का पाइल डालेंगे जो हमें अच्छा रहेगा। तो थ्री मीटर के सेंटर पे दिया हुआ है और ये जो है ये हमारा ग्राउंड बीम शो कर रहा है, देखिए कितना है RCC ground beam two thirty by three hundred M, यानी ये नौ इंची है। और ऐसा जो रहेगा हमारा वर्टिकल साइड वो हमारा थ्री हंड्रेड एम एम यानी एक फुट एक फीट तक रहेगा, ठीक है। तो ये है कुछ इस तरह से उसका फाउंडेशन। अभी Elevation मैं ये पाइल किस तरह से रहेगा वो भी आपको दिखाता हूँ, और पहले उससे पहले हम थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं, Elevation के बारे में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, Elevation कुछ इस तरह से, मैंने कहा था ना ये जो वो लाइन है, ठीक है, पार्टीशन यहाँ से ऊपर का जो है ये इतने इतने पोर्शन में पार्टीशन है, बाकी ये जो ये हमारा है वो हमारी टू थर्टी की ही वॉल आएगी, ये हमारी कम हो जाएगी, ये नौ इंची की ही हमारी रहेगी, ये जो दे रखा है, ठीक है। तो ये इसकी जो हाइट है ये यहाँ से यहाँ कितना है वन मीटर तक, ठीक है। फिर उसके ऊपर हम जब जाएंगे तो ये जो 1.4 यानी 1400 mm तक दिया है, वहाँ तक की जो हमारी ये वॉल है, हाँ, ये जो वॉल दे रखी है वो वॉल हमारी पार्टीशन हो जाएगी। और ये जो लाइन दे के रखी है ये हमारा कॉपिंग आएगा फ्रेंड्स, यहाँ इसके बाद में हम कॉपिंग कर देंगे ये लेवल पे, यहाँ पे भी आएगा, इसके अंदर लाइन में शो नहीं हो रहा है लेकिन कंटिन्यूस कर देंगे। फिर उसके ऊपर हम ये, ये जो जितना है उतना हम उठा लेंगे उसको मेशनरी करके। तो उसका जो अरेंजमेंट किस तरह से दिया हुआ है वो भी देख लीजिए। तो ये देखिए, ये यहाँ पे शो कर रहा है 125 mm का ये जो हमारा कॉपिंग डाला हुआ है ये वो शो कर रहा है, और ये 300 mm उसके ऊपर फिर हम 300 mm का मेशनरी उठा लेंगे। तो उसके अंदर किस तरह से देखिए, ये, ये देखिए ये जो दे रखा है ये कितना है 930 mm, ठीक है, उतना लेंगे। फिर बीच में हमारा दो metres two thousand seventy M M का हम गैप रखेंगे, वापस उसी तरह से करेंगे 930 एम एम का फिर जो है वो मेशनरी कर लेंगे। ये सब हमारा मेशनरी यहाँ पे भी है बट इसमें हैचिंग नहीं दी हुई है, फिर आप ठीक है, तो इस तरह से आएगा। फिर वापस उसी तरह से 2070 एम एम पे आएगा और इसी तरह से, तो मतलब ये जो है हमारा कंटिन्यूअस उसी तरह से जाएगा। तो इस तरह से उसका हम अरेंजमेंट कर देंगे उसके अंदर, ठीक है। तो अभी पाइल आ, ये हाँ एक मिनट, पाइल का भी दिखाता हूँ। पाइल का Section ए है और ये जो हमारी वॉल है वो Section बी में दिखा रखा है, B B B B dash, B B dash में उसका Section काटा हुआ है, तो वो भी हम देख लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, Section बी वॉल का जो Section है बी बी डैश का, तो इस तरह से है। तो ये नीचे जो दे के रखा हुआ है ये हमारा जो ग्राउंड बीम है, ठीक है, वो क्या है, आ, किस कंक्रीट में किया गया वो भी हमने यहाँ पे दे रखा है। RCC beam two thirty by three hundred M M और प्रोपोर्शन जो हमारा है वन टू फोर का है, ठीक है। तो ये भी आपके लिए इजी हो गया। तो अगर आप इस तरह से कुछ करना चाहते हो, अगर आप कुछ काम कर रहे हो और इसके लिए आपको डिज़ाइन करवाना होता तो उसके लिए किसी के पास जाना या आपको खुद खुद भी करने के लिए कोई ये करना नहीं पड़ेगा, इसके अंदर वो सब डिटेल दी हुई है। तो इस तरह से हम लोग करते हैं। फिर देखिए ये हमारी टोटल हाइट कितनी दे रखी है, ये 900 बीम के टॉप से 900 तक हमने वो नाइन इंची वाली वॉल ले ली है, मतलब 230 थर्टी एम एम की जो वॉल है हमने वो 900 एम एम तक ले ली है। फिर बराबर है, फिर वहाँ से वन thousand four hundred M M तक हमने वो पार्टीशन वॉल ली। ये देखिए, ये गैप दिख रहा है आपको, और ये जो लाइन शो कर रही है, आगे जो हमारा वॉल आता है नाइन थर्टी एम एम मैंने दिखाया वो उसकी लाइन, और ये भी वही ऊपर की जो दिखा रही है नाइन थर्टी एम एम की जो वॉल हमने की थी वो शो हो रही है, ठीक है। तो इस तरह से इसके अंदर दे के रखा है। देखिए ये ये देखिए, ये पार्टीशन वॉल जो दिखा रहा है, क्या बोल रहा है, one one hundred and fifteen M M thick brick masonry. तो इसका जो प्रपोर्शन है वन इच टू फाइव है, ठीक है। इस तरह से इसका प्रपोर्शन दे रखा है। और प्लास्टर, सीमेंट प्लास्टर जो दे रखा है वो ये देखिए शो करता है यहाँ पे twenty M M thick cement plaster, और प्लास्टर का जो रेशियो है वन इच टू थ्री है। तो इस तरह से इसका प्लास्टर भी दे रखा है। फिर कॉपिंग, बीम और कॉपिंग का सेम ही है फ्रेंड्स। देखिए आरसीसी कॉपिंग जो ऊपर दे रखा है 125 mm का, तो इसका जो सीमेंट कंक्रीट आ रहा है वन टू फोर का, one is to four, two is to four, मतलब वन टू फोर का प्रपोर्शन में हमने डाल रखा है, ठीक है। तो ये वॉल का Section था। अभी हम जो पाइल डाली है तो वो किस तरह से है, ठीक है, उसके बारे में जानते हैं। पाइल से पहले एक बात, ये जो ग्राउंड बीम है, ठीक है, जो हमने ग्राउंड बीम डाला हुआ है two thirty by three hundred M M का, तो उसके अंदर स्टील किस तरह से दिया हुआ है, स्टील के बारे में भी देख लेते हैं। तो स्टील इस तरह से है, आ, ये देखिए टॉप में हमारे टू ट्वेल्व एम एम के दिए हुए, यानी ये और ये, ठीक है, ये हमारे बारह एम एम के दो दिए, और एक एक्स्ट्रा जंक्शन पे, जहाँ पे भी मतलब जंक्शन आ रहा है, जंक्शन हम किसे बोलेंगे, जहाँ पे जो वॉल दोनों तरफ नौ नौ इंच की हमने ली है, आ, उस जगह पे, मतलब पार्टीशन से जो पहले हमारी नाइन थर्टी एम एम की वॉल आ रही थी, उस जगह पे ये हम एक्स्ट्रा बार यहाँ पे आ, एक मीटर का ट्वेल्व एम एम का एक मीटर का छोटा पीस डाल देंगे, ठीक है। ये जंक्शन जहाँ पे आता होगा वहाँ पे डालेंगे। और ये बॉटम में भी उसी तरह से दो ट्वेल्व एम एम के ही बारह दे बारह दे रखे हैं, ठीक है। और ये स्टीरअप है हमारी, स्टीरअप हमारी रहेगी एट एम एम, और उसका जो सेंटर रहेगा one fifty centre to one fifty M M centre to centre, ठीक है। तो ये ग्राउंड बीम में जो स्टील रहेगा वो इस तरह से हम डाल देंगे। तो अभी पाइल के बारे में जानते हैं। ये देखिए, ये पाइल दिख रहा है, तो पाइल जो है वो ग्राउंड लेवल से कितना नीचे है, ऊपर तो हमें पता है जो हाइट हमने ले, ले रखी है total one metre plus fourteen hundred M M plus one twenty five M M plus three hundred M M. तो ये जो हमारा आ रहा है वो टोटल हाइट हमारे पास तो है ही, लेकिन ग्राउंड से नीचे कितना जाना है, तो नेचुरल ग्राउंड जो हम जहाँ से Compound Wall करने वाले हैं, तो उसमें देखिएगा फ्रेंड क्या होता है कि बीम जो है हमारा वो हंड्रेड एम एम अप रखेंगे ग्राउंड से, बाकी का अंदर ग्राउंड में चला जाएगा, बट वन हंड्रेड एम एम तक हम उसको ऊपर रखेंगे। तो ये बात ये यहाँ पे देखिए ये शो हो रहा है वन हंड्रेड एम एम, तो ये बात ध्यान में रखिएगा। फिर उसके ऊपर हम हमारा जो कंक्रीट आने वाला है उस तरह से हम लोग करेंगे, लेकिन नीचे किस तरह से वो समझ लेते हैं। तो नीचे देखिए ये under rim pipe, under reamed pile दिया हुआ है, ठीक है। तो इसके अंदर कुछ इस तरह से ये किया जाता है, इसको ही हम लोग रिम बोलते हैं। तो ये इस, इसकी वजह से क्या होता है, जो हम कंक्रीट डालेंगे तो वहाँ पे एक लॉकिंग सिस्टम जैसा हो जाता है, मतलब वो उस पोजीशन से हिलता नहीं है। तो इस तरह से उसको वहाँ पे पकड़ अच्छी मिल जाती है। नहीं तो वरना क्या होगा, देखिए यहाँ से अगर मान लीजिए ज़्यादा लोड चला गया तो अंदर भी जा सकता है ना, तो ये उसको भी पकड़ के रखता है। इस हिसाब से इसको आ, ये ये डाला जाता है, इसको अंडर रिम पाइल कहते हैं। तो ठीक है, आ, ये हुआ अंदर का। ये फिर RCC ग्राउंड बीम तो हमने देख लिया। फिर ग्राउंड बीम ज़मीन से कितना हंड्रेड एम एम तक ऊपर रखेंगे, ठीक है। और ये टोटल हाइट हमारे पास यहाँ पे भी शो करके रखी हुई है two hundred two thousand seven hundred twenty five M M, इस तरह से ये दे के रखा हुआ है। और ये जो हमारा आ, पाइल आ रहा है, तो पाइल में किस तरह से स्टील का अरेंजमेंट करेंगे, तो ये देखिए यहाँ पे ये दिखा रहा है कि वर्टिकल बार्स जो है हमारा वो सिक्स नंबर है ट्वेल्व एम एम के, तो छः बार्स आएंगे हमारे, ठीक है। इस तरह से हमें उसको डालना है, मतलब वन डायरेक्शन में थ्री नंबर, ये ये डायरेक्शन में थ्री नंबर और ये डायरेक्शन में थ्री नंबर, इस तरह से। यहाँ पे बीच में कहीं पे भी बार शो नहीं हो रहा है तो यहाँ पे नहीं है, तो दोनों साइड में तीन तीन नंबर डालने हैं ट्वेल्व एम एम के। थ्री हंड्रेड है तो इस हिसाब से हमें वो अरेंजमेंट करना होगा, ठीक है। तो ये हो गया। फिर इसके जो स्टीरअप्स दे रखे हैं, ये स्टीरअप्स जो दे रखे हैं तो वो एट एम एम डाया का है और one fifty centre to centre दे रखा हुआ है, ठीक है। तो ये इस तरह से हुआ। ये हमारा पाइल से ऊपर गया तो ये कॉलम कहलाएगा।
ठीक है। और ज़मीन के अंदर है तो वो हम उसको पाइल बोलेंगे। ऊपर आ गया तो ये हमारा कॉलम हो गया। नीचे जो ये हमारा सर्कल सर्कुलर है, ठीक है, ये ये बात ध्यान रखिएगा, नहीं तो इसमें आप कंफ्यूज हो जाओगे। <clears throat> तो टू फिफ्टी एम एम डाया का है ये हमारा, यहाँ से हमने वो सर्कल इसमें किया हुआ है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा। और ये ऊपर स्क्वायर में हो गया, ये मतलब रेक्टेंगुलर बन गया ऊपर आके, तो ये हमारा कॉलम हो गया। तो कुछ इस तरह से है ये डिटेल ऑफ कंपाउंड्स। अगर आप कुछ इस तरह से छोटा मोटा कुछ काम करते हो तो इसके लिए ये सब ड्राइंग बहुत ज़रूरी पड़ती है। इसके लिए आप कहीं पे भी किसी के पास अगर बनवाने जाओगे तो चार्ज लगेगा, ठीक है। तो वही चीज़ मैं इसमें आपको शो की कि अगर मान लीजिए आपका कहीं पे भी Compound Wall हो रहा है तो अगर आपको करना है तो ये जो डिज़ाइन है ये ब्लैक कॉटन सॉइल के बेस पे की गई है, ठीक है। तो आप जनरली मान सकते हो कि ब्लैक कॉटन सॉइल ज़्यादा वीक होती है अदर येलो सॉइल से, मोरम से, इन सबसे, ठीक है। तो उसके लिए तो ये सेफ साइड ही रहेगा इस हिसाब से। तो ये था details of Compound Wall के बारे में, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी भेजिए, उनको भी बोलिए, ठीक है। ऐसे वीडियोस मैं डालता रहूँगा, लाता रहूँगा। नेक्स्ट बार मैं जो बिल्डिंग फाउंडेशन है उसके बारे में लाने वाला हूँ। तो फाउंडेशन जो करते हैं उससे पहले हमें वहाँ पे कॉलम की पोजीशन किस तरह से क्या है उसके बारे में रहेगा, वो उसको किस तरह से हमें ज़मीन पे शो करना है, किस तरह से हम उसको करते हैं उसके बारे में। तो ठीक है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक्स।